हम्म, समस्या तो गंभीर है। दो महीने भी नहीं बचे एग्जाम को और किसी सब्जेक्ट में आधा syllabus कवर किया है, किसी सब्जेक्ट में चार चैप्टर बचा हुआ है, किसी सब्जेक्ट में पढ़ा तो है लेकिन कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा है। डर लग रहा है कि कहीं एग्जाम में नंबर खराब ना हो जाए या कहीं फेल ना हो जाए। लेकिन चिंता मत करो, अभी भी दो महीने हैं तुम्हारे पास, और ये दो महीने इतने कम भी नहीं हैं कि कुछ हो नहीं सकता। हाँ, इतने ज़्यादा भी नहीं हैं कि बहुत कुछ हो सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा syllabus छोड़ करके रखे हैं तो। लेकिन इतने तो हैं कि अच्छा स्कोर में इसको तब्दील किया जा सकता है अगर आप आज से अभी से ये ठान लें कि नहीं, इस एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर तो करना है, चाहे जैसे करना है ना। मैं कुछ बातें आपको बता, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी होंगी आपके एग्ज़ाम तक। आज से जो भी आपके पास चालीस पचास दिन बचे हुए हैं उसको आप फॉलो करिए हर एक सब्जेक्ट में। और डेफिनेटली आपको अगर डर लग रहा होगा फेल होने का तो आप अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे। अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा होगा कि मैं बहुत अच्छा स्कोर कर सकता हूं, हाँ फेल तो नहीं होऊंगा लेकिन बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर पाऊंगा, तो आप वहां तक भी पहुंच जाएंगे अच्छे से। ठीक है, चलिए मैं आपको समझाता हूं आपको दो महीने तक करना क्या है। ठीक है, बचे हुए syllabus को कैसे पढ़ना है और जो पढ़ रखा है उसको कैसे रिवाइज करना है। ठीक है, समय कम है, काम ज़्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है हमें बहुत ही प्रिसाइज होकर के, बहुत ही फोकस होकर काम करना पड़ेगा। उस तरह से काम नहीं चलेगा। आप चलो यार दो घंटे ये मन हुआ पढ़ लिए, मन हुआ वो पढ़ लिए, मन हुआ घूम टहलाए, नहीं, ऐसे काम तो बिल्कुल भी नहीं चलने। ठीक है, क्या करना होगा फिर सर हमें? देखिए अभी जो समय आ गया है, अब आप पूरा होल सोल syllabus तो नहीं पढ़ सकते, नहीं पढ़, अगर आपने आ, नहीं पढ़ा है, छोड़ के रखा हुआ है तो नहीं पढ़ सकते। पूरा syllabus आप चाहो नहीं कवर किया सकते। और आपको मैं सही सही बताऊं तो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट स्कोर करने के लिए हंड्रेड परसेंट syllabus पढ़ना जरूरी नहीं होता है, क्योंकि आपकी बुक्स में ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं जो आपके एग्जाम में कभी पूछी ही नहीं गई या जिसके पूछे जाने की संभावना बहुत ही कम है। और ऐसे चीजों को लास्ट टाइम पे पढ़ना अपने सर पे बोझ डालने जितना है। तो हमें ज्यादा नहीं, हमें ज्यादा से ज्यादा maximum to maximum seventy five percent to eighty percent syllabus cover करना है।
है ना। और इतना syllabus कवर करने के बाद आपको एग्जाम में आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आपको दिखाई देंगे जो आपको आते रहे इतने syllabus में से। हो सकता है आप ठीक से उनको ना कर पाए, हो सकता है आप को बहुत अच्छे से कोई एक क्वेश्चन का आंसर ना रहा हो, ना आ रहा हो, हो सकता है कुछ आपके दिमाग से उतर जाए, भूल जाए आप, लेकिन हंड्रेड परसेंट इन एट्टी परसेंट, सेवेंटी फाइव से एट्टी परसेंट में आपको दिख जाएगा अपने पेपर में, है ना। और अगर आप सिर्फ सेवेंटी टू एटी परसेंट स्कोर करना चाहते हैं तो इतना स्कोर करने के लिए आपको फिफ्टी परसेंट syllabus ही सफिशियंट होगा। जी हाँ, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ, ठीक है। ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट ऐसा syllabus है जो कि आपके बुक में दिया हुआ है, आपके लिए जरूरी होता है अगर आप आगे भविष्य देखते हैं, कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम वगैरह देखते हैं, लेकिन आपके BOARD EXAM की दृष्टि से ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं, ठीक है। तो वो हमें नहीं पढ़ना, ठीक है। हमें सिर्फ यही पढ़ना होता है सेवेंटी टू एटी परसेंट syllabus, ठीक। लेकिन सवाल ये है कि सेवेंटी टू एटी परसेंट syllabus कौन सा पढ़ना है ये आपको पता कैसे चलेगा, ठीक है। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर उठाइए, ठीक है, और उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर को एनालाइज करिए हर सेट में कि कौन से सेट में कौन से चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है, जो कि बड़ा मुश्किल काम लगता है, आप उतनी मोटी अनसॉल्व पर पलटते रह जाओगे आप, ठीक है। तब फिर क्या किया जाए सर, दूसरा तरीका क्या हो सकता है, अगर आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन मिल जाए तो, यही सारे क्वेश्चन चैप्टर वाइज मिल जाए तो, और उसी चैप्टर वाइज क्वेश्चन में क्वेश्चन के आगे लिखा हो कि दो हज़ार सोलह में भी आया है, सत्रह में भी आया है, बीस में भी आया है, इक्कीस में भी आया है, है ना, लगातार ये आया है, तो आप इसको देख करके समझ जाओगे कि यार ये क्वेश्चन ना बड़ा इंपॉर्टेंट होना है, ठीक। चिंता मत करिए, ये हम लोगों ने पूरा question paper free of cost में आपके लिए अवेलेबल करा के रखा हुआ है, ठीक है। आप toc learning app डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से आपको ये मिल जाएगा। ये तो पहली बात रही कि पता कैसे करना है कि क्या पढ़ना है, तो यहां से आपको ये पता चल जाएगा कि आपको पढ़ना क्या है एक्चुअली, ठीक है, क्या पढ़ना है इसका आइडिया आपको लग जाएगा। अब सवाल उठता है कि सर कैसे पढ़ना है, क्योंकि दिन है पचास, दिन में अगर हम चालीस से पचास दिन अगर हम दस घंटे भी स्टडी करते हैं, जो कि बहुत ज्यादा होता है, तो अपने पास ज़्यादा चार सौ से पाँच सौ घंटे हैं। सब्जेक्ट वाइज डिवाइड करें तो Hindi इंग्लिश को कम वेटेज भी अगर हम दे दें तब भी ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ घंटे अपने को, डेढ़ सौ क्या सौ घंटे ही अपने को, सौ से सवा सौ घंटे एक, एक सब्जेक्ट को मिल रहे हैं, सौ से सवा सौ घंटे। हाँ सर, मिनिमम हम बहुत कम पढ़ेंगे तो सौ आवर तो एक सब्जेक्ट को आराम से दे सकते हैं, आराम से दे सकते हैं, ठीक है। अब फिर इसको चैप्टर वाइज में डिवाइड कर लेना कि मतलब एक चैप्टर का दस घंटे आ गया, ऐसा नहीं होता है। कुछ चैप्टर्स आपके ऐसे होते हैं जो आपका ज़्यादा समय लेते हैं, कुछ चैप्टर आपके ऐसे होते हैं जो आपके बहुत कम समय लेते हैं, दो घंटे में कुछ हो जाते हैं, कुछ दस घंटे भी ले लेंगे, है ना। कुछ में न्यूमेरिकल्स होते हैं, कुछ में न्यूमेरिकल्स नहीं होते, ठीक है। तो मोटी मोटा आप मान सकते हो कि आपको एक सब्जेक्ट पढ़ने के लिए इस समय सौ घंटे का टाइम मिल रहा है। अगर आप दिन भर में छह से आठ घंटे दस घंटे स्टडी करते हो तब भी, अगर छह घंटे पढ़ते हो तब भी चालीस दिन में चार छंग चौबीस होता है, ठीक है। और आठ घंटे पढ़ते हो और चालीस दिन में तो आठ चौक बत्तीस होता है, ठीक है। तो दो सब्जेक्ट मेन मेन सौ सौ घंटे हो सकते हैं, फिजिक्स मैथ्स, ठीक है, केमिस्ट्री। बाकी इंग्लिश और हिंदी में आप थोड़ा सा कम समय दे सकते हो क्योंकि वहाँ पे इतनी टेक्निकल चीज़ें नहीं है, थोड़ा सा आपको ग्रामर पोर्शन टेक्निकल है, बाकी आपको चीज़ें याद ही करनी है, ठीक है। कहानी को सुनना है और कहानी सुनोगे तो आप एक अच्छे टीचर से कहानी सुन लोगे तो आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक। ये इतना करना है आप, ठीक है। सौ घंटे आपको एक सब्जेक्ट पे मिल रहे हैं और ये सौ घंटे बिल्कुल भी कम नहीं होते हैं, बात मानिए, बिल्कुल भी कम नहीं होते, है ना। इस सौ घंटे को आप दो पार्ट में डिवाइड करिए, पचास घंटे में आपको कुछ भी हो जाए आपको अपना सिलेबस कवर करना है, करना ही करना है। पच्चीस घंटे में जो बचे हुए हैं उसमें से कम से कम आपको दस घंटे रिवीजन करना है, दस का पंद्रह घंटे आपको कम से कम रिवीजन करना है और बचे हुए दस घंटे में आपको टेस्ट देना है, अपने आप को ये, ये अपने आप को जज करना है कि हाँ मेरे को वाकई चीजें आ, क्योंकि जब टेस्ट देते हो ना तो आपको ये समझ में आता है कि इस चैप्टर में कौन सी चीज मुझको आ गई है और कौन सी चीज मुझको नहीं आई, है ना। ये याद रखो, अभी के लिए बता रहा हूं मैं। और इस रिवीजन का टाइम पंद्रह से बढ़ा करके आप बीस घंटे भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन रिवीजन बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कुछ चैप्टर्स पढ़ के रखे हैं तो पचास में से चालीस घंटे में भी हो सकता है। अगर आप पहले से दो तीन चैप्टर पढ़ के रखे हो अच्छे से तो चालीस घंटे तीस घंटे में भी चीजें हो सकती है, ठीक है। देखिए मैं आप मैं टाइम टेबल बनाने में बिलीव नहीं करता हूँ कि मैं आज दो घंटे फिजिक्स पढ़ूंगा, दो घंटे बायो पढ़ूंगा, एक घंटे ये पढ़ूंगा, दो घंटे वो पढ़ूंगा, ये पढ़ूंगा, ऐसे नहीं हो पाती चीज, है ना। आपको इतना देखना है कि आपको किस सब्जेक्ट को कितने घंटे देने हैं, ठीक है। तो अगर आपको पता है कि मैंने इतने चैप्टर पढ़ रखे हुए हैं तो इसमें मेरे को पचास से तीस घंटे में काम हो जाएगा, सिर्फ मैंने चार चैप्टर पढ़े हुए हैं, ठीक है। अब उस तीस घंटे को मेरे को उस सब्जेक्ट पे देना है। अब तीस घंटे अगर मुझे देने हैं, मेरे पास तीस दिन बचे हुए हैं तो मैं एक घंटे रोज दे दूंगा, ठीक है। साठ दिन बचे हैं तो मैं दो घंटे रोज दे दूंगा, ठीक है। लेकिन एक बात बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद रखिए, ठीक, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम लोग इस रिवीजन की वैल्यू को बहुत कम समझते हैं।
अगर आपने पढ़ रखा है ना तो रिवाइज करिए, फिर रिवाइज करिए, फिर रिवाइज करिए, फिर रिवाइज करिए। एक बार पढ़िए ना तो चार बार रिवाइज करिए, एक बार पढ़िए तो चार बार रिवाइज करिए, तब जाकर के कहीं आपको सब्जेक्ट पे कमांड बन पाएगी। तो जिसने पढ़ रखा है, सोच रहा हूं पढ़ रखा हूं, तो आप गलतफहमी मत रहिएगा, आपने पढ़ रखा है, आपको रिवाइज करना बहुत जरूरी है, ठीक है। और ये करने के बाद आपको टेस्ट तो मतलब आपको जांचना तो है ही कि मैंने क्या पढ़ा, मुझे उसमें से क्या आया और क्या नहीं आया। क्योंकि आप टेस्ट दोगे ना तो आपको पता चलेगा अच्छा ये वाला पोर्शन मेरे को नहीं आ रहा है, तो आप उसको दोबारा से पढ़ो, ठीक। और उसके बाद आपको लगाना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपने देख के रखे हुए हैं, ठीक है, कि क्या इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ना है, उन सवालों को आप हल करिए, ठीक। ऑब्जेक्टिव हो, अति लघु हो, बहुविकल्पी हो, ठीक है, वहां से आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ एग्जाम के लिए मेरी प्रिपरेशन कैसी चल रही है, ठीक। इतनी चीजें आपको करनी ही करनी है, मतलब एट एनी कॉस्ट आपको ये करना ही है। अगर आप ये नहीं कर रहे हो तो ये समझ लीजिए कि फिर आप बहुत दूर जा रहे हो, बहुत दूर जा रहे हो अपने एग्जाम से, ठीक है। और ये करने के लिए अगर आपको ये लगता है कि सर पचास घंटे अब मुझे पता चल गया पढ़ना है, कहाँ से पढ़ूं मैं, ठीक, तो उसके उसके लिए भी आपके पास कई ऑप्शन हैं, ठीक है। आप यूट्यूब पर बहुत से लोग पढ़ा रहे हैं, बहुत से चैनल्स आपको मिलेंगे, ठीक है, जहां पर कुछ लोग पढ़ा रहे हैं, कुछ लोग केवल क्वेश्चन ही डेली आके सॉल्व कराते हैं। तो जो डेली आके क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं, ये इंपॉर्टेंट पढ़ लो, वो इंपॉर्टेंट पढ़ लो, कभी एक चैप्टर से यहाँ, कभी एक चैप्टर से वहां कूद गए, तो अगर आप वहां पे पढ़ते हो जा करके, ठीक है, मैं नहीं कह रहा मुझी से पढ़ो, बहुत से चैनल है जो मेरे जैसे पढ़ा रहे हैं, ठीक है, लेकिन बहुत चैनल जो हवा में केवल बात कर रहे हैं, पढ़ाने के बजाय वो कभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं, कभी वायरल पेपर सॉल्व कराते हैं, कभी कुछ कराते हैं, ठीक है। और अंतिम में जब पेपर का अगला दिन आता है तो आके माफी मांगते हैं, बच्चे गाली देते हैं पेपर के दूसरे दिन, तो आके माफी मांगते हैं कि बेटा मुझसे गलती हो गई, मैं दो दिन में तुम लोगों को नहीं पढ़ा पाया। दो दिन कहाँ है, साल भर आप लोग क्लास चलाते हो, उसके बाद दो महीने तीन महीने आप पढ़ाते हो, और पढ़ाने के बजाय केवल क्या है, दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन, हवा हवाई बातें करके, ठीक है। मैं सबको कह रहा हूँ, मैं सिर्फ एक ये मेरा मतलब कोई ऐसा नहीं किसी को पर्सनली टारगेट करके मैं किसी को बोल रहा हूँ, ये ऐसा ऐसे बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जो यही काम करते हैं, और बहुत से ऐसे लोग हैं, ठीक है, बहुत से आप, आप खुद समझदार हो जो पढ़ाते हैं, वन शॉट लेक्चर्स लेते हैं, लेक्चर्स पे पढ़ाते हैं, लेकिन वो सीक्वेंस से पढ़ाते हैं। पता है साइंस की डेफिनेशन क्या है, क्या परिभाषा विज्ञान की है? किसी भी विषय का सुव्यवस्थित क्रमबद्ध अध्ययन, ठीक है। तो क्रमबद्ध अध्ययन के लिए क्रमबद्ध अध्ययन जरूरी है ना, तभी तो वो साइंस है, ठीक है। आपने कभी ये चैप्टर पढ़ा, कभी वो चैप्टर पढ़ा, कभी ये चार सवाल लगाए, वो चार सवाल लगाए, अंतिम में गूलर मिलेगा आपको, कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है, कुछ नहीं, अंतिम में जीरो हो जाओगे exam time जाओगे तो, ठीक। तो आप सीक्वेंशियल पढ़िए, जो भी पढ़ा रहा है, जो सीक्वेंस से पढ़ा रहा है, आप जा करके वहां पे पढ़ाई करिए। मुझसे अच्छा लगता है मुझसे पढ़िए, किसी और से अच्छा लगता है किसी और से पढ़िए, ठीक है, कोई दबाव नहीं कि नहीं मैं ही तुमको पास करा सकता हूँ, ठीक है। तो आपको जहां बेटर लगे आप वहां पे पढ़ाई कर सकते हो, लेकिन याद रखिएगा जो भी टीचर सीक्वेंस से, ठीक है, लेक्चर वाइज या वन शॉट सीरीज पढ़ा रहा है, इस टाइम वन शॉट खैर चल ही रहा है हर चैनल पे, तो आप वहां पर पढ़िए, ठीक है। यूट्यूब पर अगर आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक, यूट्यूब पर नहीं पढ़ना चाहते हैं अगर आप, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत तरह पचहत्तर तो ऐड दिखते हैं, फिर हम अक्सर यूट्यूब खोलते हैं, आप भी नोटिस किए होंगे, दिन भर मेरे साथ चार बार हो जाता है, ठीक है, क्योंकि हमारा काम ही यूट्यूब पे है तो हमको खोलना ही पड़ता है बार बार। मैं यूट्यूब खोलता हूँ किसी काम के लिए कि वो वाली वीडियो देखूँ उसमें कहाँ तक पढ़ाया है मैंने, या वो वाली वीडियो देखूँ उसमें क्या क्या क्वेश्चंस कराए गए हैं, और मैं उसको देखने के लिए यूट्यूब खोलता हूँ। पता चला होम पेज पे एक ऐसी वीडियो मुझको दिखती है, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है एआई इतना स्ट्रांग हो गया है कि उसको पता है कि मुझे इंटरेस्ट कहाँ आता है, मैं उसको क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं उसी लूप में फंस करके आधे घंटे बाद मुझे याद आता है कि मैं यूट्यूब क्या करने गया था, या हो सकता है मैं यूट्यूब बंद कर रख भी देता हूँ और अपना मेन काम ही भूल जाता हूँ मैं। ये तो कंडीशन है, ठीक है, इतना ज़्यादा अटेंशन स्पैन हम लोगों का कम हो चुका है। तो अगर आप ऐप पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो भी टीचर आपको लगे ढंग से जो आप पढ़ा रहे हैं, अच्छे से पढ़ा रहे हैं, आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। लास्ट के समय में थोड़ा बहुत हज़ार पाँच सौ आपका भले खर्चा होगा, लेकिन ये जो समय आपका बचेगा ना, ये उस पैसे से कहीं ज़्यादा कीमती है, ठीक है। मेरी जो सलाह है आपको, ठीक। हमारे ऐप पर भी हमने भी अपने लिए, अपने बच्चों के लिए जो हमसे पढ़ना चाहते हैं उनके लिए लक्ष्य 2024 के नाम से हमने एक बैच बनाकर रखा हुआ है, ठीक है, जिसका प्राइस वैसे वन ट्रिपल नाइन है, लेकिन हमने शुरुआती बच्चों के लिए ट्रिपल नाइन रखा था, ठीक है, जो अभी भी है, ठीक। तो आप चाहें तो ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये सारी चीजें मिलेंगी, आपको सीक्वेंस से सारी क्लासेस मिलेंगी, एक एक घंटे के पचास से भी कम लेक्चर्स में हम लोगों ने हर एक सब्जेक्ट को कवर किया हुआ है। फिजिक्स के पचास, चालीस से पचास लेक्चर, केमिस्ट्री के चालीस से पचास लेक्चर, मैथ्स के चालीस से पचास लेक्चर, इंग्लिश चालीस से पचास लेक्चर, हिंदी के बीस से पच्चीस लेक्चर, बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। तो हमने सारे कुछ कवर कर रखा हुआ है, सीक्वेंस वाइज पढ़ाया है। इसके अलावा जो यूट्यूब पे वन शॉट हम लोग लेते हैं, ठीक है, तो यूट्यूब पे एड से डिस्ट्रैक्शन ना हो, इसलिए वो सारी वन शॉट को, ठीक है, हम लोग काट पीट के, छांट पीट के फालतू बातें उसमें निकाल करके वो सारा का सारा वन शॉट हमने इसी में उठा के अपलोड कर दिया है, ताकि झंझट ही खत्म हो जाए एड सेट्स का, या यूट्यूब पे जाने का ही झंझट खत्म हो जाए, ठीक है। ये सारा कुछ आपको देख रखा है। पीवाईक्यू हमने देख रखा है सोल्यूशन के साथ, सारे पिछले साल जितने सवाल आए हुए हैं सब सोल्यूशन के साथ देख रखा हुआ है। साथ ही साथ इसका हम लोग लाइव सोल्यूशन भी कराने वाले हैं, जनवरी में इसका लाइव सोल्यूशन भी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। इसके अलावा नोट्स, क्योंकि अब बनाने का टाइम है नहीं, तो नोट्स बनी बनाई हम ही लोगों के शब्दों में लिखी हुई नोट्स भी आपको पीडीएफ फॉर्म में उसमें फ्री मिल जाती है, फ्री मतलब इसी बैच में मिल जाती है आपको, ठीक है। इसके अलावा पता है एक पेज पे हम लोगों ने पूरे चैप्टर को समराइज किया, पूरा चैप्टर, कंप्लीट चैप्टर सिर्फ एक पन्ने पे। मतलब आप एग्जाम देने जा रहे हो तो उस समय आप केवल वो पन्ना देखो ना, तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सारे फॉर्मूले, ठीक है, सारा कुछ एक पेज में आप ऐसे नजर मारो और पांच मिनट के अंदर आपको पूरा चैप्टर रिकॉल हो जाए, ठीक है। इस तरह से हम लोगों ने एक माइंड मैप बनाकर रखा हुआ है, वो भी आपको इस बैच में मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा इसमें वीकली डाउट सेशंस होंगे, ठीक, हर वीक में एक एक सब्जेक्ट का एक दिन डाउट सेशन लगेगा। और साथ ही साथ इसमें आप जब भी आपको लगे कि हाँ कोई प्रॉब्लम आपको डिस्कस करनी है अपने टीचर से, तो आप वीडियो कॉल पे शेड्यूल बुक करके अपने टीचर के साथ वन टू वन आमने सामने डिस्कशन भी कर सकते हो किसी भी सब्जेक्ट पे कुछ भी, ठीक है। इसके अलावा जो आप जानते ही हो, the online coaching पे हमारी परंपरा रही है, हम लोग हर साल टॉपर्स टॉप टेन में तो पिछली बार नौ बच्चे हमारे थे, ठीक है। तो वो टॉपर्स जो है वो आपको मेंटोरशिप देंगे, वो आपको बताएंगे कैसे एग्जाम में कॉपी लिखना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है, क्या करना है, क्या नहीं करना है एग्जाम के ठीक पहले। तो और भी बहुत कुछ है, शायद मैं कुछ भूल रहा हूँ, जैसे टेस्ट सीरीज इसमें है पूरी चैप्टर वाइज, क्विजेस आपको हर क्लास के बाद एक पांच सवाल मिल जाएंगे जो आपने क्लास में पढ़ा होगा, तो वो सवाल उसी पांच सवाल उसी से होंगे, तो आप उसको जज कर लो क्लास में जो पढ़ा उसमें मुझे कितना समझ में आया। तो ऐसे बहुत सारी चीजें और इसका हम लोगों ने प्राइस बहुत बहुत मिनिमल रखा है जो कि सिर्फ ट्रिपल नाइन है, ठीक है। आप चाहें तो ये ज्वाइन कर सकते हो और ना चाहें, नहीं देना चाहते पैसे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप यूट्यूब पे वन शॉट सीरीज पढ़ सकते हैं। आपके लिए यूट्यूब के बच्चों के लिए भी मैंने एक फ्री टेस्ट सीरीज अपने ऐप पर लाकर रखी हुई है, ठीक है। आप वहां से फ्री टेस्ट सीरीज ऐप पर दे सकते हैं, यूट्यूब पे क्लासेस कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बाकी बाकी फैसिलिटीज जो है वो उस बैच में ही अवेलेबल है, ठीक है। तो ये रहा पूरा एक महीने का आपका डेढ़ महीने का कार्यक्रम कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ठीक है। आप शायद ना समझ पाओ कि क्या इंपॉर्टेंट है वो सत्तर परसेंट क्या नहीं है, लेकिन हमें पता है कि वो कौन से सत्तर परसेंट आपको पढ़ने हैं, तो वो सारा हम लोगों ने अपने हिसाब से चालीस से पचास लेक्चर में पूरा डिजाइन करके रखा हुआ है, ठीक है। तो होप आप लोगों को आज की इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आप लोगों से क्लासेस में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय और कीप मोटिवेटेड। आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे, बिल्कुल इस बारे में चिंता मत करिए कि एग्जाम का क्या होगा, क्योंकि जब कोई समस्या होती है तो हमें समस्या के बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें उसके हल के बारे में सोचना चाहिए, ठीक है। हमारी प्रॉब्लम क्या है, हम समस्या के बारे में सोचते रहते हैं, ये हो गया तो ये हो गया तो फिर ये हो गया तो फिर ऐसा हो जाएगा, फिर मैं ये नहीं कर पाऊंगा, फिर एग्जाम आ जाएगा, फिर एक दिन आप समस्या के बारे में मत सोचिए, आप ये सोचिए कि मैं इस समस्या को हल कैसे करूंगा। कि अगर मेरे मैंने फिजिक्स में दस चौदह में से छः चैप्टर अच्छे से पढ़े हुए हैं, आठ चैप्टर बचे हुए हैं, मेरे पास अभी चालीस दिन का समय है, चालीस दिन में एक, एक दिन में मैं आपको एक चैप्टर के पाँच दिन मिल रहे हैं, एक दिन में दो घंटे पढ़ता हूँ, तो पाँच दिन में ऐसे आप सोल्यूशन पे विचार करिए, ठीक है, तब जाके आपको सोल्यूशन मिलेगा। आप समस्या विचार करो, समस्या और बड़ी हो जाएगी, ठीक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, तब तक के लिए बाय बाय।